सभी जगह के ऊपर जिस तरह से पिछली बार भारतीय जनता पार्टी को 10 की 10 सीट मिली थी, इस बार भी लोग भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में फैसला करेंगे। I am confident I am going to win.
करती हूँ कि गर्मी होते हुए भी लोग ज़रूर निकलेंगे। उन्होंने मेरे को आश्वासन दिया है कि वो वोट करने आएंगे और राव साहब के लिए वोट करेंगे।
जितना भी मैंने आज तक काम राजनीतिक तौर पे किया है, इसी विश्वास से किया है कि मनीता मेरी वाइफ अर्धांगिनी मेरा घर का सारा काम संभाल रही है।
नमस्कार। आज जिस समय हम यह वीडियो जारी कर रहे हैं उस समय हरियाणा में लोकसभा चुनाव के लिए मतदान या तो संपन्न हो चुका है या कुछ मतदान केंद्रों में अभी भी लाइन लगी होगी। अन्य मीडिया कर्मियों के साथ एनजेपी की टीम भी आज रेवाड़ी शहर से सटे बावल विधानसभा क्षेत्र में गांव रामपुरा में पहुंची हुई थी। स्क्रीन पर दिखाई दे रहे रामपुरा के इसी स्कूल के बूथ पर मतदान करने के लिए केंद्रीय मंत्री rao inderjeet singh अपने परिवार के साथ पहुंचे हैं। राव की पत्नी मनीता सिंह राव व बेटी आरती राव दोनों उनके साथ हैं। आरती अब नेता बन चुकी है क्योंकि वह लंबे समय से फील्ड की राजनीति में है। मनीता सिंह पर्दे के पीछे रहकर राव का काम संभालती है। राजनीति में उनका सीधा कोई दखल नहीं है, मगर वह राव के खान-पान की चिंता रखती है, घर की चिंता रखती है। चुनाव के समय घर पर मेहमानों की, आगंतुकों की संख्या अधिक बढ़ जाती है तो स्वाभाविक रूप से मनीता सिंह का काम भी बढ़ जाता है, मगर वह अपने चेहरे पर शिकन तक नहीं आने देती, मंद मुस्कान के साथ चीजों को संभाल लेती है। वोट डालने के तुरंत बाद हमारी राव मनीता सिंह व आरती राव से बातचीत हुई। तीनों की बातचीत सुनने से पहले हमारा अभिवादन स्वीकार करें। मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं NJP haryana. आइए पहले rao inderjeet singh को सुनते हैं।
आज 70 दिन की मशक्कत के बाद फैसले का निर्णायक दिन आया है। मैंने अपने गांव के अंदर, रामपुरा के अंदर आज अपनी वोट डाली है और मैं उम्मीद करता हूं कि हरियाणा के अंदर सभी जगह के ऊपर जिस तरह से पिछली बार भारतीय जनता पार्टी को 10 की 10 सीट मिली थी, इस बार भी लोग भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में फैसला करेंगे और नरेंद्र भाई मोदी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए अपना योगदान देंगे।
सर, ये जो नेटिव वर्सेस आउटसाइडर का नैरेटिव है, what is your response to that and how far do you think you are confident in this election?
I am confident I am going to win, uh, whether it is, uh, uh, a narrative of outsider versus insider, or even if it is a narrative of insider versus insider, I am confident of winning. I'm going to win.
Video सुनने के बाद आप समझ चुके होंगे कि gurgaon lok sabha से भाजपा उम्मीदवार rao inderjeet singh आत्मविश्वास से भरे हुए हैं। वह सीधे एक बात बोलते हैं, मैं जीतने जा रहा हूं। आइए अब आरती राव को सुनते हैं।
आप बता सकते हैं कितनी सभा की आपने, कितनी सभाएं की आपने, कितनी सभाएं की?
200 से ऊपर।
आ, हाँ जी, दो सौ ढाई सौ में से ऊपर। आशा करती हूँ कि गर्मी होते हुए भी लोग ज़रूर निकलेंगे। उन्होंने मेरे को आश्वासन दिया है कि वो वोट करने आएंगे और राव साहब के लिए वोट करेंगे और कमल के फूल का बटन दबाएंगे।
आरती राव बताती हैं कि चुनाव में उन्होंने बहुत मेहनत की है। सभाओं की संख्या पूछने पर सीधे 200 का जवाब मिलता है। जाहिर है भीषण गर्मी में जमकर पसीना बहाया गया है। अपनी मां मनीता सिंह की मेहनत भी आरती खुद ही बता देती है। मनीता सिंह की राजनीतिक भूमिका के बारे में आपको सही ढंग से समझाने के लिए हम पहले आपको केंद्रीय मंत्री raoinderjeetsingh के साक्षात्कार के कुछ अंश सुनवाते हैं। एनजेपी के प्रधान संपादक mahesh kumar vaid ने यह साक्षात्कार 11 फरवरी 2023 को रिकॉर्ड किया था।
आइए raoinderjeetsingh से जानते हैं थोड़े से उनके बैकग्राउंड के बारे में। आ, दर्शकों की भी और हमारे को जो फीडबैक मिला है, उनकी इच्छा थी राव साहब ये जानना कि आपकी लंबी राजनीतिक पारी में मनीता सिंह जी का क्या योगदान है, वो थोड़ा सा आज हमको बताएं। जो
देखो, आ, राजनीति के अंदर लोगों से मुलाकात करनी पड़ती है और अगर लोगों की मुलाकात करने के समय अगर आपको घर की चिंता रहती है तो फिर बात नहीं बनती। तो जितना भी मैंने आज तक, अ, काम राजनीतिक तौर पे किया है, इसी विश्वास से किया है कि मनीता मेरी वाइफ अर्धांगिनी मेरा घर का सारा काम संभाल रही हैं।
हम तो ये भी सुनते हैं कि राजनीति में जो निर्णय, अ, संगठन से संबंधित, कार्यकर्ताओं से संबंधित कुछ जो फैसले होते हैं, उनमें उनकी बहुत अहम भूमिका रहती है। आपकी मार्गदर्शक के रूप में वो काम करती हैं?
नहीं, वो तो जनता से सोच विचार करता हूँ मैं। राजनीति के अंदर आपने कभी नहीं देखा होगा कि मेरी वाइफ सामने आई हो, कभी भी किसी पब्लिक मीटिंग में नहीं गई, कभी भी कोई वोट मांगने के लिए नहीं निकली हैं। तो जो भी काम मैं करता हूँ राजनीतिक तौर के ऊपर, वो मेरे पे छोड़ देती हैं और मैं अपना निर्णय लेता हूँ लोगों से सलाह मशवरा करके, साथियों से बैठ करके, और उसके बाद जब मन हो जाता है समय आने पर उसको मैं उसका मैं खुलासा कर देता हूँ।
आप इस वीडियो को सुनने के बाद समझ चुके होंगे कि पर्दे के पीछे रहकर मनीता सिंह किस तरह अपना घर संभालती हैं। आज भी उनका यही कहना था। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
मनीता जी, आपने बिल्कुल पीछे से, पर्दे के पीछे से रह कर के ना आपने काम संभाला है चुनाव। वो पर्दे के पीछे का कुछ बताएंगे, कितनी मेहनत बढ़ गई थी आपकी चुनाव में?
जी, मेहनत तो हमेशा रहती है चुनाव चुनाव होता है।
जी, चुनाव चुनाव तो डबल, जस्ट डबल मान लें, दोगुना काम घर में बढ़ गया।
हाँ जी। जितना पिछली बारी था उतना इसी बारी था।
जितना घर में काम हो जाता है उतना ही किया। Thank you, thank you.
कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि राव इंद्रजीत व उनकी बेटी आरती राव जहां राजनीति में पूरी तरह सक्रिय है, वहीं मनीता सिंह उन्हें ऐसा पारिवारिक माहौल प्रदान करती है जहां राजनीति से हटकर एक प्यारा सा घर होता है। राव परिवार को लेकर आज इतना ही, विस्तार से चर्चा फिर कभी। नमस्कार, आप देख रहे थे NJP HARYANA। इसी के साथ ही हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।